हेलो फ्रेंड्स, द जर्नी के Part 5 में आपका स्वागत है। ए इन यालोंग को एक हर्ड में लेके जाती है और वो घायल रहता है। वो यालोंग से पूछती है कि क्या तुम अभी भी मुझे मारना चाहते हो? तो यालोंग कहता है कि मेरी बहन तुम्हें मारना चाहती थी और अब वो नहीं रही तो मेरे पास तुम्हें मारने का कोई रीजन ही नहीं है। यालोंग उससे खाना मांगता है तो जाकर एइन उसके लिए एनिमल का ब्लड लेकर आती है, जिसकी वजह से यालोंग नाराज होता है और कहता है कि उसके जैसा नोबल मैन ऐसा ब्लड कैसे पी सकता है, उसे तो इंसानों का ब्लड चाहिए। एइन सोचती है कि इसने मेरी जान बचाई है और मैं इसे ऐसे छोड़ नहीं सकती। फिर उसके बाद एइन अपना ही ब्लड निकाल कर यालोंग को देती है। यालोंग उसे पीता है और उससे पूछता है कि तुम्हें ये ब्लड कहाँ मिला, तो उसे पता चलता है कि ये एइन का ब्लड है। इसके बाद यालोंग उसके कट को ठीक करता है। वो एइन से पूछता है कि तुमने मेरे लिए ये सब क्यों किया, तो एइन उसे कहती है कि तुमने भी मेरी जान बचाई थी और मैं किसी का एहसान अपने ऊपर नहीं रखती हूँ। इधर दाजी सारे वैम्पायर्स को मरवाती है और वो एइन, यालोंग और ऑफिसर गार्ड्स को भी मारने का फरमान जारी कर देती है। इसके बावजूद कि एइन ने ही मुसीबत के समय दाजी को बचाया था। तो ऑफिसर अपने सैनिकों के साथ पहुंच जाता है जहां पर यालोंग रहता है और वो उसके ऊपर अटैक करने वाला रहता है, लेकिन एइन आकर उसे बचाती है और उसके बाद वहां पर रानी के वो सिपाही पहुंच जाते हैं जो ऑफिसर को मारने वाले रहते हैं। तो जैसे ही ऑफिसर की तरफ एक तीर आता है वहां पर सैंग भी आ जाता है और वो ऑफिसर को बचा लेता है। उसके बाद एइन सभी के साथ वहां से बचकर निकलने की कोशिश करती है। तो ऑफिसर अपने मरे हुए साथियों का बदला लेना चाहता है, इसलिए वो यालोंग को नहीं बख्शना चाहता है। तो उसके बाद सेमन सैंग बताता है जब महल में मौत का गेम हुआ था तो एइन ने ही उसकी जान बचाई थी। तो ये सुनने के बाद ऑफिसर फिलहाल अपना इरादा बदल लेता है, लेकिन वो कसम खाता है कि वो भविष्य में वैम्पायर्स को जरूर मारेगा और उसी का अगला जन्म वैम्पायर हंटर के रूप में हुआ था। तो यालोंग की गुफा में एइन यालोंग को सेलफोन से फोटो खींचने के फंक्शन के बारे में बताती है और वो उसे बताती है कि वो फ्यूचर से आई है। वो वापस अपने प्रेजेंट टाइम में जाने लगती है तो यालोंग उसे मना करता है और कहता है कि तुमने मुझसे वादा किया है कि तुम मेरी ब्राइड बनोगी, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। वो उसके पीछे जाता है, लेकिन तभी सेमन सैंग दरवाजे को अपने मैजिक से सील कर देता है। उसके बाद वो एइन के पास जाता है तो एइन उसे यालोंग का ध्यान रखने के लिए कहती है क्योंकि यालोंग अभी घायल रहता है। तो वो उससे बताती है कि वो फ्यूचर में बहुत अच्छा मैजिक कर पाएगा, वो अपने मैजिक से हवा और बारिश दोनों को बुला सकता है। तो उस समय बारिश हो रही थी और सैंग कहता है कि मैं चाहता हूँ कि ये बारिश कभी न रुके। और उसके बाद एइन ये देख लेती है कि उसके हाथ से खून बह रहा है और वो जान जाती है कि वो वापस अपने टाइम में न जा सके, इसीलिए वो बारिश करवा रहा है। वो उसे ऐसा करने से रोकती है। उसके बाद वहाँ सूरज की रोशनी आ जाती है और उसका ब्रेसलेट एक्टिवेट होता है। वो दुखी होती है और अपने टाइम में वापस आने के बाद जब वो अपने मास्टर को देखती है तो उन्हें मिस्टेकली सैंग समझ लेती है। तो क्लैन जी टी हाउस में आती है और अब उसकी रेड कलर को देखकर डरने वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी रहती है, लेकिन बेचारी ए इन रेड लिक्विड देखते ही बेहोश हो जाती है। तो फीनियाओ मास्टर सी इन से बात करता है यालोंग के बारे में कि उन्हें ए इन को यालोंग से मिलने से रोकना होगा, लेकिन मास्टर कहते हैं कि जो होना होगा वो तो होकर ही रहेगा। ए इन इस बारे में चिंता करती है कि यालोंग अभी ठीक हुआ होगा या नहीं हुआ होगा, और फीनियाओ को भी पता चलता है कि वो यालोंग के बारे में ही सोच रही थी। उधर सैन डायनेस्टी में राजा अभी भी अपनी वैम्पायर रानी से ही प्यार करता है और वो उसका हेयर पिन अपने बाल में लगाता है जब वो देखता है कि यालोंग उसकी कहानी खत्म करने के लिए वहाँ आया है। इधर प्रेजेंट में मास्टर यालोंग का दिया हुआ लॉकेट एइन के गले से निकाल देते हैं और उसके बाद उससे वो लॉकेट मांगते हैं, तो एइन उन्हें लॉकेट देने से मना कर देती है। वो उनसे यालोंग के बारे में कहती है कि वो बहुत ही अच्छा इंसान है, उसने कई बार मेरी जान बचाई है, मैं तो उससे फ्रेंडशिप करना चाहती हूँ। तो मास्टर कहते हैं कि एक वैम्पायर और एक इंसान में कभी दोस्ती नहीं हो सकती है और वो उसे यालोंग से दूर रहने के लिए कहते हैं, लेकिन एइन उनकी बात उस समय नहीं मानती है। तो मास्टर को अचानक अपने चेस्ट में पेन होने लगता है। आगे एइन को जब फीनियाओ समझाता है तो वो मास्टर के पास आती है। वो देखती है कि उसके मास्टर काफी पेन में रहते हैं और उसे अपने मास्टर की चिंता होने लगती है। वो उनसे कहती है कि आप फिर से बीमार हो गए, तो मास्टर कहते हैं कि मैं बीमार नहीं हूँ, बल्कि ये एक पनिशमेंट है। एइन वो लॉकेट अपने मास्टर को लौटा देती है और उसे अपने मास्टर की बहुत चिंता होती है क्योंकि वो अपने मास्टर को बहुत ज्यादा मानती है। इधर पास्ट में अब टैंग डायनेस्टी आ गई थी और यालोंग हर जगह एइन को ढूंढता है। तभी उसे एइन जैसी ही दिखने वाली एक लड़की दिखाई देती है और वो उसे वहाँ से किडनैप करके अपने गुफा में ले आता है। वो उसे एइन के नाम से बुलाता है तो वो लड़की कहती है कि मैं यहाँ की प्रिंसेस साओ हूँ और एइन नहीं, लेकिन यालोंग को उसकी बात पे भरोसा नहीं होता है। तो टी हाउस में एक नया क्लाइंट आता है। वो बताता है कि वो जिस भी पर्सन के माथे पे एक खास तरह का लाल निशान देखता है उसकी बहुत ही बुरी मौत होती है। मास्टर सीन उसका पास्ट चेक करते हैं और बताते हैं कि वो टैंग डायनेस्टी में लियो जिया था और वो रेड स्पाइडर लिली की पावर को पा गया था जो अंडरवर्ल्ड से था और इसी वजह से उसके पास इविल पावर आ गई थी। वो बताते हैं कि भले ही उसका अब पुनर्जन्म हुआ है, लेकिन वो इविल पावर अब उसके लिए एबिलिटी बन गई है जो डेथ को प्रेडिक्ट कर लेती है। तो एइन ये सोचकर खुश होती है कि उसे इस बार टैंग डायनेस्टी में जाना होगा जहाँ खूब अच्छा अच्छा खाने के लिए मिलेगा। वो टैंग डायनेस्टी का गेटअप करती है वहाँ जाने के लिए, तो फीनिया उसे काफी ज्यादा चिढ़ाता है और तभी अचानक एइन के पेट में दर्द शुरू हो जाता है। तो एइन को वही गर्ल्स की मंथली प्रॉब्लम रहती है और इसी वजह से इस बार वो पास्ट में नहीं जाती है, उसके जगह फीनियाओ पास्ट में जाता है। तो पास्ट में फीनियाओ एक आदमी से जबरदस्त फाइटिंग करता है और वो आदमी वही क्लाइंट का पास्ट सेल्फ लियो जिया रहता है। तो फियोनिया घायल हो जाता है और लियो जिया उससे वो लोटस भी छीन लेता है जो मास्टर ने फीनियाओ को दिया था। तो टैंग डायनेस्टी में वहाँ एक और पर्सन मौजूद रहता है जो बिल्कुल फीनियाओ जैसा ही दिखता है। इधर मास्टर सीन एइन का ध्यान रखते हैं तो एइन उनसे पूछती है कि क्या कभी वो अपने पास्ट सेल्फ से मिल सकेगी। तो मास्टर उससे कहते हैं कि क्या तुम्हें अपने पास्ट की परवाह है। तो एइन कहती है कि नहीं, प्रेजेंट और फ्यूचर ज्यादा मायने रखता है।
तो मास्टर सीन फीनियाओ के बारे में अपने मैजिक से पता लगाने की कोशिश करते हैं, बट उसके बारे में कुछ भी पता नहीं चलता है, जिसके बाद वो एइन को पास्ट में टैंग डायनेस्टी में भेजते हैं। वो उसे एक मैजिकल मिरर देते हैं और साथ में कहते हैं कि तुम्हारी लाइफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फीनियाओ पास्ट में जाती है और एक बार फिर से वो मास्टर जैसे ही दिखने वाले एक आदमी को देखती है जो वहाँ काफी फेमस मैजिशियन रहता है और उसका नाम रहता है युवान। आगे इन फीनियाओ जैसे दिखने वाले आदमी को भी देखती है जो वहाँ का राजकुमार रहता है, तो उसे लगता है कि वो फीनियाओ ही है। और उसके बाद वो एक आदमी से उस हवेली तक जाने का रास्ता पूछती है तो वो कहता है ज्यादा दूर नहीं है, एक अगरबत्ती जलने तक तुम वहाँ पहुँच जाओगी। तो एन खुश होती है कि इस बार ज्यादा लंबा रास्ता नहीं होगा, लेकिन वो उस अगरबत्ती की साइज देखी ही नहीं रहती है। तो फ्रेंड्स पास्ट में लोग काफी लंबा लंबा सफर पैदल ही तो किया करते थे। तो एन काफी ज्यादा चलने के बाद आखिरकार हवेली में घुस ही जाती है और उसके बाद वो फीनियाओ से मिलती है, जो कि फीनियाओ नहीं बल्कि राजकुमार रहता है। तो वो उसे पहले साओ की प्रिंसेस समझ लेता है जिसे यालोंग उठाकर ले गया है, लेकिन आगे वो जान जाता है कि ये प्रिंसेस नहीं है और उसे लगता है कि एन कोई मॉन्स्टर है जो प्रिंसेस का रूप ले ली है। तो वो इस बारे में मैजिशियन युवान को बताता है। इधर एन को डाउट हो जाता है कि ये आदमी तो फीनियाओ नहीं है और उसके बाद जब वहाँ से जाने लगती है तो युवान उसे कैप्चर कर लेता है और उसके बाद वो तरह तरह का मैजिक करता है ताकि ये मॉन्स्टर अपने असली रूप में आ जाए। तो एन उसे बताती है कि ये उसका असली रूप ही है। राजकुमार भी ये जानकर शॉक्ड होता है कि एन सच में राजकुमारी की हम शक्ल है और एन को पता चलता है कि उसकी हम शक्ल इस राजकुमार की वाइफ है और उसे पता चलता है कि वो राजकुमारी तो हिस्ट्री के हिसाब से अपनी सुंदरता के लिए काफी फेमस थी, जो बिल्कुल उसके जैसे ही दिखती थी। यहाँ तक कि राजा भी उसे अपना बनाना चाहता था। उधर फीनियाओ को पता चल जाता है कि एन वहाँ पर आ चुकी है, लेकिन वो उसके तक नहीं जा सकता है क्योंकि वो काफी घायल रहता है और वो फ्रीज भी होता है। तो वो राजकुमार एन से परेशान होकर उसे युवान के पास छोड़ देता है रहने के लिए और एन को याद आता है कि युवान भी तो हिस्ट्री में काफी फेमस है। तो फ्रेंड्स ये एक ही रूप वाले ट्विस्ट को देखने के लिए इसका नेक्स्ट पार्ट देखना मत भूलिएगा।